Hello and welcome back to Optin Influencers. परसों मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आप लोगों को बिटकॉइन और रून की अपडेट दी थी। मैंने आपको ये बताया था कि रून लेने के लिए सबसे बढ़िया लग रहा था और इस समय मैं प्राइस देख रहे हो आपके सामने 2.782 चल रहा था और प्राइस अभी रिसेंट में कहाँ होकर आया वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि प्राइस अभी रिसेंट में यहाँ पर ये देखो, ये विक दिख रही है आपको, ये थ्री तक होकर आया। मैंने आपको उस वीडियो में 3.2 का टारगेट दिया था, पर कोई नहीं, हम वहाँ से नीचे गए थे थ्री पॉइंट। जो लोग नॉर्मल ट्रेडिंग भी करते हैं उन्हें मालूम है कि थ्री पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस था, इस वजह से यहाँ पर पहले भी आ चुका है। तो लगभग पंद्रह परसेंट का मूव तो आप लोगों ने बनाया होगा, पंद्रह नहीं तो बारह या फिर दस परसेंट का जो भी बना है आपका प्रॉफिट ज़रूर हुआ होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना इस वाली को पहले ही। अब बात करते हैं, हम डायरेक्टली वीडियो के अंदर चलते हैं। आज की जो मुझे अपडेट आपको देनी है, सबसे पहले वीकली की क्लोजिंग की बात करते हैं। वीकली की क्लोजिंग या में हमने क्या बोला था कि ध्यान देने वाली बात ये होगी कि 200 वीकली एमए कहाँ पर क्लोज होता है। 200 वीकली एमए जो हमारा है वो था अराउंड 22,800 और हमने क्लोजिंग कर दी, देख रहे हो एकदम क्लोजिंग से ऊपर हमें खींच के ले गए। और उस समय मैंने बुलिश बायस अपना बताया था आपको। तो प्राइस जो है वो क्लोजिंग कर दी थी उसने तेईस हज़ार एक सौ पचासी के अराउंड, ठीक। उसके जस्ट बाद अगली कैंडल जब ये वीक स्टार्ट होता है तो प्राइस पुश होता है। कहाँ तक पुश होता है? हमारे इस जोन में। इस जोन के बारे में मैं आपको बहुत पहले से बता चुका हूँ कि तीन बार हम इस जोन में आ चुके हैं। तीनों बार यहाँ पर जो सेलर्स हैं वो एग्रेसिव सेलिंग कर रहे हैं और इस वजह से प्राइस को नीचे ला रहे हैं। पर हमारे पास भी बायर्स बैठे हैं, बायर्स अकेले नहीं हैं। बायर्स इस टू हंड्रेड वीकली एम ए को एज अ सपोर्ट देख रहे हैं अच्छा, और ये बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रहा है। तभी देखो इस जगह को अच्छा खासा सपोर्ट मिल रहा है। इस वीकली की जगह अगर मैं इसको डेली कर दूँ तो आपको क्लियरली दिखेगा हो क्या रहा है। इस 200 वीकली को कितने अच्छे से ये लोग सपोर्ट की ओर मान के चल रहे हैं और इसी का सहारा लेकर ये लोग आगे भी प्राइस एक्शन दिखाएंगे। बट जो मेरे को कंसर्न करती है चीज़ वो ये करती है, तीन बार हमने इसको टच किया है तो ये ट्रिपल टॉप बन जाएगा और हम नीचे आएंगे बहुत तेज़ी से। या एक चीज़ और है कि अगर ये 200 वीकली को इसी तरह से सपोर्ट लेता रहा तो मेरे ख्याल से हम फाइनली इसको तोड़ देंगे ऊपर की ओर, क्योंकि आप देखो जनरल मार्केट ट्रेंड यहाँ से अप ट्रेंड में है। तो फिर भी मैं ये नहीं बोल, अभी भी मैं अपना बायस नहीं चेंज करूँगा। मुझे लगता है इन इन शॉर्ट मतलब शॉर्ट टर्म में मार्केट थोड़ा सा बुलिश है और अभी भी मुझे लग रहा है कि ये ऊपर जाना चाहिए। अच्छा, पिछली वीडियो में मैंने आपको क्या क्या बोला था वो मैं बता देता हूँ। जब वीकली क्लोजिंग होगी, मैंने आपसे बोला था कि जब वीकली क्लोजिंग अगर ऊपर होती है तो आप बुलिश हो जाना। तो जब देखो वीकली क्लोजिंग ऊपर हुई थी तेईस हज़ार एक सौ पे, उसके बाद प्राइस कहाँ तक गया था, चौबीस हज़ार दो सौ इकतीस के अराउंड, ठीक। और उसमें हमारे कॉइन्स बहुत ज़्यादा ऊपर ऊपर उठे थे। ये बुलिश बायस मैं आपको बता के गया था। अब जो चीज़ मैं आपको अब के आगे के लिए बता रहा हूँ वो इस वीक की क्लोजिंग तो मुझे अगर देखो यहाँ पर बहुत तेज़ी से नीचे ले गया, ये वीक बहुत ख़तरनाक है जो वीकली में है, ये बात तो आपको माननी पड़ेगी। ये जो वीक वीकली में बनी बहुत ख़तरनाक है। पर जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये 200 वीकली को अच्छा खासा सपोर्ट ले रही है, ये इंटरेस्टिंग चीज़ है। और इसी को हमें देखना है कि ये एक दो दिन में क्या टूट जाता है। देख, देख, देखने से तो ऐसे ही लग रहा है कि वीकली वीक के शुरुआत में ही तोड़ देगा, इसको नीचे ले आएगा, पर यार ये ऐसा वैसा कुछ है नहीं सपोर्ट, ये मजबूत है। आप देखो इंटरेस्टिंग है, आप पहले से देखोगे तब भी आपको दिखेगा कि ये इंपॉर्टेंट है, और अगर आप वैसे देखोगे, आप अगर पूरी चार्ट को स्लो करके, तो भी आपको दिखेगा कि यहाँ पर भी इसने पहले भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिया है 200 वीकली ने, लगभग 11 जनवरी दिसंबर और 2018 के बेयर मार्केट में अच्छा सपोर्ट दिया था। इसीलिए मुझे लगता है कि जो एरिया है ना ये काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और क्रूशियल हो सकता है। सो ये बिटकॉइन की अपडेट है। मेरा ये कहना है कि शॉर्ट टर्म में हम बुलिश हो सकते हैं जब तक 200 वीकली एमए के ऊपर हैं। मैं फिर बोल रहा हूँ, मेरा वर्ड्स ये हैं कि 200 वीकली एमए के ऊपर जब तक हम, हम हैं इस वीक में, तब तक हमें, मुझे लगता है कि हम बुलिश हैं, क्योंकि ये जो है कंट्रैक्ट कर रहा है और ये एक तरह से अच्छा वॉल्यूम आने पे इसको तोड़ के ऊपर निकल जाएगा, ये चीज़ है। और अगर हमने क्लोजिंग नीचे कर दी डेली वगैरह में, तो मेरे ख्याल से हम बेरिश हो जाएंगे और फिर नीचे आने के संकेत हैं एटलीस्ट 21,600 के अराउंड तक ईजिली। अब बात करते हैं हम मार्केट को लेकर। मार्केट में अगर हम टोटल मार्केट कैप की बात करें तो 1 ट्रिलियन चल रहा है। कुछ न्यूज़ के बारे में भी बात करेंगे और कुछ इंटरेस्टिंग प्राइस चल नहीं रहा है। इथेरियम, इथेरियम का मुझे दिखाता हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। इथेरियम का ये देखो यार, इथेरियम मैंने आपके साथ शेयर कर रखा है, ये एरिया बता के रखा है क्लियरली, और आप लोगों ने ट्रेड ली होगी तो बहुत अच्छा कमाया होगा। देखो ये पीला एरिया हमारे में बना हुआ था, इस समय में हमने शॉर्ट किया था, हमने शॉर्ट की ट्रेड दी थी, याद है। और अब देखो हम फिर से उसी एरिया से बहुत भयंकर रिजेक्ट हुए। अच्छा कितना आप बना सकते थे विद अ फाइव एक्स, आपने 5 ये लिया, 25% का मुनाफा आप इजीली फाइव एक्स से बनाते, टेन एक्स से आप कितना बना लेते, कितना बना लेते आप खुद देख लो, 50% लगभग। तो ये मोमेंट, ये जो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। अच्छा एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, मैं आपको एक और थ्योरी बताई थी। वो थ्योरी क्या थी कि डेली में कई कॉइन्स का क्रॉसओवर हो रहा था। ये देखो डेली में ये क्रॉसओवर हो रहा था, डेली में रून का क्रॉसओवर हो रहा था, जो कि क्रॉसओवर अभी हुआ नहीं है एग्जैक्टली, बट ये क्रॉसओवर लगभग लगभग हुआ है। उसके बाद देखो हम ऊपर आए, तो कई कॉइन्स में ये चीज़ बता रही थी कि ये जो पीछे का अभी छोटा सा बुल आया था, मतलब ग्रीनरी आई थी, वो जो कल परसों में ग्रीनरी थी वो इस वजह से है। और अभी भी ये जो सेटअप है ना ये बुलिश ही है। ये सेटअप बुलिश क्यों है यार? शॉर्ट टर्म जो मूविंग एवरेज है लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज के ऊपर आने की कोशिश कर रही है और करेगी। अभी ये दोनों हुए नहीं है। ये रून का सिनेरियो बता रहा हूँ, रून का ऐसा दिख रहा है और भी दिख रहा है, एवैक्स में भी सेम सीन दिख रहा है हमें, इसमें तो ऊपर चली गई है रेड वाली के। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मुझे दिखा रही हैं कि क्लियरली ये वो इथेरियम में भी ऊपर चली गई शॉर्ट टर्म मूविंग में, और ये डेली में हो रहा है। मैं 4 घंटे 15 मिनट में बात नहीं कर रहा हूँ, डेली में। डेली में जब ये चीज़ होती है ना तो मायने रखती है। ये एक थोड़ा बुल मार्केट का संकेत होती है कि एक छोटी मोटी बुल मार्केट हमें मिल सकती है। तो इथेरियम का अगर मैं आपको टारगेट दूँ, अगर ये टूट जाता है अगली बारी में, तो हमें उन्नीस सौ, उन्नीस हज़ार, अ, सौ से लेकर 2000 तक का टारगेट हमें मिल सकता है इथेरियम में। अब बिटकॉइन की हम वॉल्यूम वाले चार्ट की बात कर लेते हैं यार, वो बकवास बहुत होगी। अच्छा देखो एग्जैक्टली ये क्या हुआ है, ये तो मैंने देखा ही नहीं। बिटकॉइन भी सेम वही कर रहा है डेली में, इसका भी क्रॉसओवर होना चाह रहा है। अब अगर ये क्रॉसओवर इसकी, इसको इन दोनों को होल्ड कर ले, एक तो तेईस हज़ार दो सौ को और एक बाईस हज़ार आठ सौ को, इन दोनों लेवल्स के ऊपर ही रहे ना प्राइस, जितना टाइम तक रहेगा उतना हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि इवेंचुअली इस लाइन को तोड़ देगा जो कि ये चौबीस हज़ार एक सौ या चौबीस हज़ार डेढ़ सौ के अराउंड। ये ब्लैक लाइन तक हम गए, देखो फिर नीचे लुढ़क गए। तो जो हमारे लिए जो बचा है, आप समझ गए, मैं समराइज़ कर देता हूँ एट द एंड. समराइज़ ये है कि आपको यहाँ पर चौब हमको तोड़ना है चौबीस हज़ार का लेवल, चौबीस हज़ार चार सौ, चौबीस हज़ार दो सौ, चौबीस हज़ार डेढ़ सौ, कुछ भी हो, पर चौबीस से ऊपर जाना है, हमें पच्चीस की ओर जाना है, ठीक। और जो ऐसा होगा वो तब होगा जब ये जो ई एम एस का क्रॉसओवर है ये हमारा मेंटेन रहेगा और हम इन दोनों ई एम एस से ऊपर रहेंगे, यानी तेईस हज़ार एक सौ से ऊपर रहते हैं और बाईस हज़ार आठ सौ। इसके नीचे हम अगर डेली में आ जाएं और दिन क्लोज हो जाए, अगला दिन बदल जाए और हम नीचे हों, तो हमारे लिए चिंता की बात है। समझ में आ गया ना अब आपको, तो क्लियर हो गया होगा। रून में एक चीज़ें बता दूं तो रून को आप एक्यूमुलेट कर सकते हो। ऑब्वियसली यहाँ से हमारा एक रिस्क होगा, अगर आपको ट्रेड लेनी है तो मैं ट्रेड का बता सकता हूँ, स्पॉट में ट्रेड कर सकते हो। स्पॉट में करने का तरीका ये है कि रून लॉन्ग टर्म में तो अच्छा है ही, और आपकी ट्रेड जो है वो आप लॉन्ग टर्म कर लेना। पहली चीज़ क्या है, देखो यहाँ पे एस एल नीचे कहीं इसी के जस्ट नीचे एस एल लगा लो और यहाँ पे एंट्री आप रख लो कहीं भी, ठीक, यहाँ इकट्ठा कर लो दोनों के क्रॉसओवर पर। अब यहाँ से अगर ये उछाल भी मारता है तो एटलीस्ट अगर टू थ्री तक फिर जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा ना, इजीली होगा प्रॉफिट। ये होता है ट्रेड करने की स्किल्स। अब आपको दिख रहा है क्रॉसओवर होने वाला है, आपके पास चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि हिस्टोरिकली जब क्रॉसओवर हुआ है तो बुलिश रहा है, मतलब क्रॉसओवर हमेशा बेरिश भी हो सकता है, पर अभी तक ये बुलिश लग रहा है क्योंकि ऊपर है प्राइस। अगर ऊपर ही रहता है तो हमारे लिए गुड न्यूज़ होगी। अब हम न्यूज़ की ओर चलते हैं। न्यूज़ से याद आया, न्यूज़ से हम बात करते हैं यहाँ पर एफ टी एक्स के पे का, एफ टी एक्स की पार्टनरशिप हुई है रेडिट के साथ, और ये क्लियर आपको मिल जाएगा P R M E wire dot com website पर। एफ टी एक्स की पार्टनरशिप हुई है तो उसमें जो कॉइन लॉन्च करेगा रेडिट, रेडिट कॉइन लॉन्च करेगा और उसमें रेडिट कॉइन एफ टी एक्स के साथ मिलके यहाँ पर काम कर रहा है। और आप चाहो तो उस न्यूज़ को पूरा पढ़ सकते हो। न्यूज़ आपको कहाँ मिलेगी, यहाँ कहीं पे मिल रही है I think. This is Reddit enlist F T X and Arbitrum to launch token. इन लोगों के सहारा लेगा अपना टोकन लॉन्च करने के लिए। एक और चीज़ है, U S D C and Ethereum का मर्ज हो गया अपकमिंग, और वो आने वाला है, आने वाले टाइम में प्रूफ ऑफ स्टेक के अकॉर्डिंग। तो ये भी एक सर्कल की वेबसाइट पर आपको मिलेगी न्यूज़। तो आज का सेशन खाली इतना ही था। आई होप आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ जो चैनल है हमारा उसके नीचे जाके सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिया करो, लाइक कर दिया करो, थोड़ा एंगेजमेंट बढ़ाओ, थोड़ा कम्युनिटी के साथ जुड़ो। Telegram की डिस्क्रिप्शन में लिंक है। Thank you so much for watching this video.